श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको गणेश चतुर्थी के उपाय बता रहा हूँ। दोस्तों, गणेश चतुर्थी के उपाय बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली हैं। अगर गणेश चतुर्थी के दिन आप ये उपाय करते हैं तो भगवान गणेश जी प्रसन्न होकर के आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। आप सभी जानते हैं कि गणेश चतुर्थी के दस दिन होते हैं। गणेश चतुर्थी के ये दस दिन होते हैं, जो कि ये बहुत बड़े दिन होते हैं। जो व्यक्ति इन दस दिनों में भगवान गणेश जी की पूजा करते हैं, उनके ऊपर भगवान गणेश जी की सदा ही कृपा बनी रहती है। तो दोस्तों, आप जब भगवान गणेश जी घर में लेकर के आएँ तो उनका मुख घर की तरफ ही होना चाहिए, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। साथ ही जहाँ पर गणेश जी की स्थापना करें, साफ सुथरी जगह रखें और भगवान गणेश जी के चरणों में भोजपत्र पर अपनी इच्छा लिख करके जरूर दबाएं। इससे मनोकामना आपकी अवश्य पूरी होगी। प्रतिदिन भगवान गणेश जी के सामने फल रख करके आपको खाना है। भगवान गणेश जी का मोदक और फल का भोग लगाना है और वह आपको जरूर खाना है। भगवान गणेश जी के सामने हाथ जोड़ करके प्रार्थना करेंगे, भगवान गणेश जी प्रसन्न होकर के मन वांछित फल प्रदान करेंगे। जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर होंगी। भगवान गणेश जी की कृपा से आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। पुत्र धन प्राप्ति के योग बनेंगे। भगवान गणेश जी के सामने आप दीपक जलाएं। प्रतिदिन भगवान गणेश जी को दुर्वादल और आग के पत्तों की माला बना करके समर्पित करें। भगवान गणेश जी के सामने बैठ के गणेश चालीसा का पाठ करें। भगवान के जन्म की कथा जरूर सुनें, इससे भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होगा। और अपनी इच्छा बोल करके भगवान के सामने बैठ करके श्री गणेशाय नमः मंत्र का 108 बार जाप जरूर करें। इससे भगवान गणेश जी प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करेंगे। आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। धन बढ़ेगा, सुख समृद्धि बढ़ेगी और जीवन में आ रहे सारे कष्ट परेशानियां दूर होंगे। दोस्तों, गणेश चतुर्थी के दिनों में कई राशियां जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली हैं, तो बहुत ही अच्छा मौका आया है। बहुत बड़े दिन हैं, बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। भगवान गणेश जी की पूजा जरूर करें। दस दिन आपकी किस्मत बदलने वाले हैं। मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, कुंभ राशि, ये राशियाँ बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। साथ ही दो राशि ऐसी हैं जिनका भाग्य बहुत अच्छा रहेगा और इनकी ग्रहण की स्थिति के हिसाब से बहुत जल्दी मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, आप प्रतिदिन भगवान गणेश जी की पूजा जरूर करें। भगवान गणेश जी विघ्नहर्ता हैं, सभी विघ्नों को दूर करते हैं। तो आप पूजा करते समय आप अपनी इच्छा भगवान के सामने जरूर बोलेंगे और भगवान आपकी मनोकामना अवश्य पूरी करेंगे। श्री गणेशाय नमः।